अपने छोटे से छोटे और बड़े से बड़े गानों को प्रमोट करना तो कोई सारेगामा हम भोजपुरी से सीखे, लेकिन पवन सिंह ने सारेगामा हम भोजपुरी के साथ गाना किया और उनका ये नियम बदल कर रख दिया। जी हाँ, हम आपको बता दें कि सारेगामा हम भोजपुरी पर जो पवन सिंह का गाना लाल घाघरा रिलीज़ हुआ है उस पर ऐड नहीं लगाया गया है और बगैर ऐड के ही इस गाने ने नंबर वन की ट्रेंडिंग हासिल की है। साथ ही साथ लोगों को बहुत पसंद आ रहा है। ये एक जो तरह का कल्चर था सारेगामा हम भोजपुरी में, चाहे छोटा गाना रिलीज़ किया चाहे जाए चाहे बड़ा गाना रिलीज़ किया जाए, उस पर ऐड ज़रूर लगाया जाता था, लेकिन पवन सिंह के साथ ऐसा बिल्कुल नहीं किया गया। बताया जा रहा है कि ये मानना पवन सिंह का है। पवन सिंह के अब जितने भी गाने जहां भी रिलीज़ होंगे, हो सकता है उन पर एक से दो दिन के बीच में ऐड न लगाया जाए, वो रियल व्यूज़ के साथ ही आपको दिखे। वैसे सारेगामा हम भोजपुरी के साथ एक और नया ट्रेंड पवन सिंह ने शुरू किया है। जी हाँ, वो हम आपको ये बता दें कि दिल्ली में जब सारेगामा हम भोजपुरी की प्रेस कॉन्फ्रेंस चल रही थी, उस दौरान जब रिपोर्टर ने एक सवाल किया कि कैसे ये गाना बाकी सारे गानों से अलग है जो सारेगामा हम भोजपुरी पे रिलीज़ होता है, तो उस सारेगामा हम भोजपुरी की तरफ से बद्री झा ने जवाब दिया कि अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलकर पवन सिंह ने इस सॉन्ग को किया है और लगातार 24 घंटे हमारी शूटिंग चली है और ऐसे में नतीजा आपके सामने है कि इस गाने का मोशन पोस्टर तक ट्रेंड कर रहा था, टीज़र तक ट्रेंड कर रहा था और अब गाना भी ट्रेंड कर रहा है। तो क्या कहेंगे आप हमारी इस रिपोर्ट के बारे में? कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।